नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इत वीडियो में हम आपको मटर की खेती करके अच्छा कारसा इंकम कमा सकते हैं इसके बारे में बताने जा रहे हैं दोस्तों जैसा कि आप जानते ही मटर की खेती संपूर्न भारत में मटर का प्रियोग सबजी के रूप में किया जाता है लेकिन उत्तर पिर्देश में इसकी खेती अत्यादिक छेत्रे में की जाती है पहाडी चेत्रों में जहां ठंडक रहती है बहां पर इसकी खेती गर्मियों में भी बिकीच जाती है इसकी खेती उत्तर पिर्देश, मद्दे पिर्देश, हिमाचल पिर्देश, पंजाब, हरियाना, राजिस्तान, महाराष्ट, बिहार, एवं करनाटक में अधिक की जाती है दोस्तो मडर की खेती करने के लिए एक उचित जलवायू की अवशता होती है दो मट एवं बलो दो मट भूमी सरवतब होती है अच्चे सादनों की उपलब्दता होने पर सभी पिरकार की भूमी में पेदावार ली जा सकती है दोस्तो आईए अब जानते हैं मटर की किती करने के लिए मटर की किस्मों के बारे में दोस्तो समय के आदार पर मटर के किसमे अलग-अलग पाई जाती है। पहले तो आगेती किसमे जैसे की आगेता 6, 8, 5 सबजी मटर 3 एवं आजात P 3 हैं। मद्यम एवं पचेती किसमे जैसे की आजात P 1, वोन विले, जवाहर मटर 1, आजात P 2 हैं। ये किसमे ऐसी हैं जिनसे आप अच्छी पसल प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों आई अब जानते हैं मटर की खेती करने के लिए खेत की तैयारी। खेत की पहले जुताई मिटी पलटने वाले हलसे तता बात की 3-4 जुताई देशी हल या कल्ट्री वेक्टर से करके भली माती समतल कर भुरुबुरा बना लेना चाहिए। और आकरी जुताई करने के बाद पाटा अच्छी तरह से लगाकर नमी को दवा देना चाहिए। जिससे की भुबाई के समय नमी अच्छी तरह बनी रहे। और वीज भुबाई अगेती पिरजातियों में 150-160 किलोग्राम प्रति हेक्टर भीज लगता है। मद्य एवं पिछेती पिरजातियों में 100-120 किलोग्राम प्रति हेक्टर भीज लगता है। भीज जनित रोगों से बचाप के लिए 2 ग्राम धीरम या 3 ग्राम मेंको जेव से प्रति किलोग्राम भीज को अपचारित कर लेना चाहिए। 20 सोदन के बाद एक पेक्ट या 200 ग्राम राइजोवियम कल्चर 10 किलोग्राम भीज में मिलाकर चाया में सुखाने के बाद ही भुवाई करनी चाहिए। आगेति पिर्जातियों की भुवाई अक्टुमबर के प्रतम सब्ताह से नवम्बर के प्रतम सब्ताह तक करनी चाहिए। मद्द एवं पिछेती पिरजातियों की बुवाई 15 अक्टूंबर से 15 नवंबर तक करनी चाहिए बुवाई हे लाइनों में हल के पीछे 20-25 सेंटीमीटर की दूरी पर करनी चाहिए लाइन से लाइन की दूरी 20-25 सेंटीमीटर रखी जाती है और अधिग घना होने पर जमाफ के बाद बिरला कर देना चाहिए और मटर के खेती करने के लिए पोशन पिरवन्दन आगरी जुताई में खेत तयार करके आगरी जुताई में खेत तयार करते समय 200-250 कुइंटल सड़ी कोवर के खात भली बाती मिला देना चाहिए फेर वी अच्छी फसल प्राक्त करने के लिए 40-50 किलोग्राम नाइट्रोजन, 50 किलोग्राम फासपोरस तता 40 किलोग्राम पोटास तत्व के रूप में देना अवश्य के आदी मात्रा नाइट्रोजन, पूरी मात्रा फासपोरस एवं पोटास की बुबाई करते समय तता 6 आदी मात्रा नाइट्रोजन की टोप ड्रेसिन के रूप में बुबाई के 25-30 दिनों के बात देना चाहिए और मटर के खेती करने के लिए जल प्रवर्न, सबजी मटर की फसल कम पानी में होने वाली फसल है लेकिन इसकी बुबाई पलेवा करके अच्छी नमी में करना चाहिए इसमें अवशकता अनुसार सिचाई करनी चैले लेकिन फसल में फूल आने पर तता फलियों में दाना पढ़ने पर अच्छी नमी रहना अवशक है और इस खेती को करने के लिए खरपदवार नियंतरन फसल की प्रारंबिक अवस्ता में सिचाई से पहले हलकी निराई खेतों में अधिक खरपदवार उखते हैं बहां पर रसाइमों का प्रियोग करना चाहिए जैसे की बुवाई के बाद एक दो दिन के अंदर ही जमाव के पहले पेंडी मेत लिन की 3.3 लीटर मात्रा को 1000 लीटर पानी में मिलाकर प्रेती हेक्टर की दर से खेत में छरकाप कर ना चाहिए और इस खेती में रोग प्रवंदन मतर की खेती में कई रोग लगते हैं जैसे की इसको काईटा विलाइट फ्यूजेरियम विल्ट वेक्टेरियल वाइट जुलसा उक्ठा रोग वुखनी रोग आदील लगते में बुखनी उल्टा सपेथ विलगन के लिए कार करना चाहिए बिलाइट के लिए 50 डगलू पी बेविश्टीन 50 ग्रांट प्रती सो लीडर पानी में मिलाकर चड़काप करना चाहिए इसके साथ ही बीज सोधन करके भुबाई करनी चाहिए तता रोग रोधी फिरजादियों की भुबाई करनी चाहिए और इस फसल में कीट प्रवन्न इसमें पत्ती में सुरंग वन्ने बाले गिडार इवं फली वेदक कीट लगती हैं सबसे पहले कीट वाले पोदों को उखाड़कर अलग कर देना चाहिए तता आगेती बोई गई फसले में भुबाई के समय कुंडों में कार्वो फ्यूरान 50 किलोग्राम अदव का 5 किलोग्राम फोरेट प्रति हेक्टर की दर से प्रियोक करना चाहिए फली वेदक देगने में वेशिल सफ्यूरी जेशिस एक किलोग्राम या फेन वेलरेट 750 मिली लीटर या मोनोक्रोटो फास एक लीटर को पानी में मिलाकर प्रेती हेक्टर की दर से छिड़काप कर देना चाहिए और अंद में फसल की कटाई फूल आने के तीन सब तहा बाद फलियां तुड़ाई योग के हो जाती है फलियां कैयार होने पर सामानिता सास से दस दिन के अंतराल पर तीन से चार 60 कुंटल प्रेती हेक्टर तता मत्य एवं पचेती फिरजातियों की बेदावार 60 से 150 कुंटल प्रेती हेक्टर के हिसाब से प्राप्त होती है वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आए और अच्छी लगे तो किरपया हमारी इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें त अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों